हाय फ्रेंड्स, मैं हूं बंशीधर, RND digital में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, हमारे इस फेसबुक सीरीज में आज का जो टॉपिक है हमारा काफ़ी यूनिक है, काफ़ी डिफरेंट है। सो आपको रिक्वेस्ट है इस वीडियो में आपको एंड तक बने रहना है। फ्रेंड्स, हमारा आज का जो टॉपिक है इस फेसबुक सीरीज में, मैं आज आपको बताने वाला हूं कि फेसबुक ऐड का रेलिवेंसी स्कोर आपको कैसे चेक करना है, या फिर इसको दूसरे लैंग्वेज में भी बोलते हैं कि फेसबुक ऐड जो है उसका क्वालिटी कैसे चेक करते हैं। फ्रेंड्स, ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और इम्पोर्टेंट भी है। आप अगर इस टॉपिक में आप यूट्यूब में सर्च करेंगे आपको इसके ऊपर वीडियो ना के बराबर है, यानी नहीं मिलते हैं, आपको लोग नहीं बताते हैं, ये ध्यान रखिए। लोग नहीं बता बताते हैं इसके बारे में। जो डिजिटल मार्केटर जो स्पेशलिस्ट होते हैं, जो बड़े डिजिटल मार्केटर्स हैं, उनको इस बारे में पता होता है। सो यहाँ पे मैं पहले आपको दो रीजन बताऊंगा कि ऐड के रेलिवेंसी स्कोर आपको क्यों पता करना है, और बाद में आपको कंप्यूटर स्क्रीन पे बताऊंगा कि इसको कैसे चेक करते हैं। सो पहले इसका रेलिवेंसी स्कोर हमें चेक क्यों करना है। मान लीजिए कि आप डिजिटल मार्केटर है, आप सोशल मीडिया मार्केटर है, आप फेसबुक और इंस्टाग्राम में आप ऐड रन करते हैं। अगर आपके ऐड के स्कोर बराबर नहीं है तो आपका कैंपेन परफॉर्म नहीं करेगा और आपने जो ऑब्जेक्टिव सेट किए हैं वो फुलफिल नहीं होगा। फिर आप डिमोटिवेट हो जाएंगे, आपको लगेगा कि मेरे कैंपेन परफॉर्म ही नहीं कर रहा है। अभी ये जो स्कोर है, relevance score जो है, इसका मेजरमेंट का जो मैट्रिक्स है वो तीन मैट्रिक्स है। एक इसको बोलते हैं बिलो एवरेज, नंबर वन जो है इसको बोलते हैं बिलो एवरेज, नंबर टू जो है उसको बोलते हैं एवरेज, और नंबर थ्री जो है वो है एबव एवरेज। यानी ये तीन मैट्रिक्स पे जज किया जाता है कि आपका ये कैंपेन अच्छा है या बुरा। बिलो एवरेज जो है यानी आप डेंजर जोन पे है, खतरे में है। अगर एवरेज है यानी ओके ओके है, ठीक ठाक है। अगर एबव एवरेज है तो चिंता करने की कोई बात नहीं, बढ़िया। सो आप जब आपके रेलिवेंसी स्कोर चेक करेंगे या फिर आपके ऐड के क्वालिटी चेक करेंगे, अगर आपके ऐड की क्वालिटी बिलो एवरेज होगा देन आपको इमीडिएटली उसको स्टॉप करना रहेगा, आपको एनालिसिस करना रहेगा, आपको चेक करना रहेगा, उसको इंप्रूव करना रहेगा। अदरवाइज क्या होगा कि बिलो एवरेज पे अगर आप कंटिन्यूसली ऐड रन करेंगे आपको रिजल्ट बिल्कुल नहीं आएगा, और बिलो एवरेज पे अगर आप ऐड रन करेंगे आपका पैसा बर्बाद होगा, कैंपेन परफॉर्म ही नहीं करेगा, आपका ऑब्जेक्टिव्स पूरा नहीं होगा। सो ये था पहला रीजन। डिजिटल मार्केटर हो आप, आपको सक्सेस होना है एड कैंपेन में तो आपको स्कोर देखना है, रेलिवेंसी चेक करना है, बिलो एवरेज है तो आपको उसको इंप्रूव कर लेना है। तो इसके लिए आपको ये जानना जरूरी है कि रेलिवेंसी स्कोर या फिर क्वालिटी एड्स के कैसे चेक करते हैं। अभी सेकंड रीजन, ये सबसे बड़ा रीजन है, अगर आपने ये ध्यान नहीं दिया तो आपके करियर भी खतरे में आ सकता है। यानी आपका जो डिजिटल मीडिया सॉरी फेसबुक का जो ऐड अकाउंट है वो बंद भी हो सकते हैं, डिसेबल भी हो सकते हैं, शटडाउन भी हो सकते हैं। आप आपके ऐड अकाउंट से कभी ऐड रन नहीं कर पाएंगे।
सो, ये जो सेकेंड रीजन बता रहा हूं, आपको ये चेक करना है कि अगर आपके उस एड अकाउंट में जो भी आप एड रन कर रहे हैं उसका स्कोर अगर आपका कंटिन्यूसली बिलो एवरेज आ रहा है तो फेसबुक आपका अकाउंट को डिसेबल कर देगा, आपका अकाउंट को ब्लॉक कर देगा। सो, इसके लिए as a digital marketer, as a social media marketer ये भी आपको ध्यान रखना है। आजकल बहुत सारे डीएम्स मुझे आते हैं, लोग पूछते हैं कि सर मेरे अकाउंट ब्लॉक हो गए, मेरे अकाउंट डिसेबल हो गए, मेरे अकाउंट से अभी एड में रन नहीं कर पा रहा हूं, मैंने तो कोई गलती नहीं किए थे, सारे बराबर था। फ्रेंड्स, कुछ ना कुछ आपने गलती किए होंगे जिसके वजह से ऐसे होता है, क्योंकि फेसबुक पूरे सिस्टम पे चल, चलता है, वहां पे कोई इंसान नहीं बैठा है कि आपका अकाउंट चेक किया और ब्लॉक कर दिया। सिस्टम बेस्ड है ये पूरा। सिस्टम में आपका एरर पकड़ा गया तो फिर वो सिस्टम उसको जो कमांड्स देता है उसके हिसाब से आगे चलता है। सो, इसके लिए अगर आप चाहते हैं कि आपका एड अकाउंट डिसेबल ना हो, आपका एड अकाउंट ब्लॉक ना हो, आपके लिए वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप चाहते हैं कि आपका एड कैंपेन बढ़िया परफॉर्म करे, बहुत ही अच्छा रिजल्ट लाए, तो भी आपके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सो फ्रेंड्स, चलिए मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पे मैं आपको प्रैक्टिकल करके बताऊंगा आपका एड रेलिवेंसी स्कोर कैसे चेक करना है, कैंपेन के क्वालिटी चेक कैसे करना है। फ्रेंड्स, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू है और हमारे वीडियो आप पहले बार देख रहे हैं, आपको मोस्ट welcome है और प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। सो फ्रेंड्स, चलिए मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पे आपको प्रैक्टिकल करके बताता हूँ।
तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैं ऑलरेडी कंप्यूटर स्क्रीन पे आ चुका हूं। आपको सबसे पहले आपके जो एड मैनेजर अकाउंट है उसमें आपको लॉगिन हो जाना है। मैं इस वीडियो में नहीं बताता हूं आपको कि कैसे लॉगिन होना है, राइट। सो हम ऑलरेडी एड मैनेजर पे लॉगिन हो चुके हैं। सबसे पहले यहाँ पे दिखाता हूँ कि यहाँ पे देखिए मेरे कुछ कैंपेन्स चालू है। यहाँ पे मेरे जो कैंपेन्स चालू है, यहाँ पे आपको ये ग्रीन जो है आप देख सकते हैं एक्टिव लिखा हुआ है, यानी ऐसे कुछ कैंपेन्स यहाँ पे मेरे चालू है। अभी मैं आपको जो मैं आपको इंट्रो में बताया था कि इस पर्टिकुलर कैंपेन्स के अपना रेलिवेंस, relevance score या फिर इसके क्वालिटी, इसको कैसे चेक करते हैं। आप जानते होंगे कि जब हम कैंपेन सेट करते हैं, तीन चीज सेट करते हैं, एक कैंपेन्स और एक एड सेट और एक एड्स। अभी आपको उसके रेलिवेंसी स्कोर या फिर उसके क्वालिटी चेक करने के लिए आपको एड्स में जाना पड़ेगा। यहाँ देखिए मेरे माउस ओवर जहाँ पे मैं कर रहा हूँ, एड्स जो लिखा हुआ है, सो आपको एड्स पे क्लिक करना है। यहाँ पे मैं आपको एड्स पे क्लिक करके आपको दिखाता हूँ। आप देखिए मैंने ऑलरेडी यहाँ पे एड्स पे क्लिक किया। अभी यहाँ पे कहीं पे आपको नहीं दिख रहा होगा कि उस पर्टिकुलर कैंपेन का क्या रेलिवेंसी स्कोर है या फिर क्या क्वालिटी है। अभी यहाँ पे देखिए नीचे जो है थोड़ा सा आपको ऐसे स्क्रॉल करना है। मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ, आप मेरे, मैं थोड़ा सा स्लोली स्क्रॉल कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं अभी यहाँ पे मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ, आपको कहाँ रुकना है वो मैं बताऊंगा। अभी आपको और थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। यस, हम लोग अभी आ चुके हैं। देखिए आपको ये तीन चीज चेक करना होगा। यहाँ पे देखिए, एक तो यहाँ पे क्वालिटी रैंकिंग्स, मतलब ये आपको चेक करना है, और एक एंगेजमेंट रेट रैंकिंग्स ये चेक करना है, और एक है ये कन्वर्जन रेट रैंकिंग्स ये आपको चेक करना है। मैं आपको थोड़ा सा डिटेल्स में आपको समझाऊंगा। अभी देखिए ये क्वालिटी रैंकिंग्स, ये क्वालिटी रैंकिंग्स में देखिए मेरे ये सारे जो है एबव एवरेज है। एबव एवरेज का मतलब बहुत ही बढ़िया, सबसे बेहतरीन। अगर मैं स्टार में बताऊं तो 5 स्टार, राइट। सो अगर आपका ये एबव एवरेज है, इसका मतलब ये होता है कि आपने आपके प्राइमरी टेक्स्ट आपने बराबर लिए होंगे, आपने आपके डिस्क्रिप्शन आपने बराबर लिए होंगे, आपने आपके पिक्चर्स बराबर लिए होंगे, उसमें आपने कंटेंट्स कम से कम लिए होंगे, यानी आपके जो कैंपेन्स के जो क्वालिटी है वो बराबर है, इसके लिए एबव एवरेज है। यहाँ पे मान लीजिए कि अगर आपका एवरेज होता है देन फिर ओके ओके है। अगर बिलो एवरेज होता है, जैसे देखिए यहाँ पे एक जगह पे बिलो एवरेज लिखा है, अगर बिलो एवरेज आपके क्वालिटी में है तो आपको डेफिनेटली वार्निंग है, आपको वो सुधार लेना है। यानी आपको सुधार सुधार लेना है मतलब आपको आपके क्रिएटिव चेक करने होंगे, आपके कंटेंट चेक करने होंगे, प्राइमरी टेक्स्ट चेक करने होंगे, आपको डिस्क्रिप्शन चेक करने होंगे। तो ये ध्यान रखें, आपका जो क्वालिटी रैंकिंग्स जो है ये हमेशा एबव एवरेज या एवरेज होना चाहिए, बिलो एवरेज अगर होगा तो वार्निंग है आपके लिए। सो ये था क्वालिटी रैंकिंग्स के बारे में। अभी आते हैं एंगेजमेंट। अभी यहाँ पे एंगेजमेंट में आप देखिए मेरा ये जो तीन कैंपेन दिख रहा है, इसमें एक में एवरेज, दूसरे में एबव एवरेज, तीसरे में एवरेज। ये एवरेज, एबव एवरेज, एवरेज मतलब एवरेज मतलब अच्छा, एबव एवरेज मतलब बहुत अच्छा। अभी ये एंगेजमेंट रेट रैंकिंग्स का मतलब हमने जो ऑडियंस सिलेक्ट किए हैं, अगर आपका ऑडियंस रेलिवेंट होगा, आप जिस टाइप के कैंपेन्स आप रन करना चाहते हैं, जिनको दिखाना चाहते हैं, अगर आपने राइट टारगेट ऑडियंस आपने सिलेक्ट किए होंगे तो चांसेस है कि आपका जो एंगेजमेंट रेट रैंकिंग्स जो है ये आपका एबव एवरेज या एवरेज होगा। अगेन यहाँ पे अगर आपका बिलो एवरेज होता है, इसका मतलब ये हो जाता है कि आपने शायद आपके ऑडियंस आपने प्रॉपर सिलेक्ट नहीं किए हैं, तो आपको वहां पे इंप्रूव करना पड़ेगा, चेक करना पड़ेगा। तो अभी हमने जान लिए कि क्वालिटी रैंकिंग्स आपका कैसा है और फिर एंगेजमेंट रेट रैंकिंग्स आपका कैसा है, उसके बाद फिर कन्वर्जन। अभी यहाँ पे देखिए, अगर आपका क्वालिटी बढ़िया आपने एबव एवरेज या एवरेज है, या फिर एंगेजमेंट रैंकिंग एबव एवरेज या एवरेज है, तो आपका कन्वर्जन भी बढ़िया होगा। यहाँ पे देखिए मेरा नीचे दो है जो कन्वर्जन रेट रैंकिंग से, यहाँ पे एवरेज है और ये एबव एवरेज है। अगर बिलो एवरेज है तो आपको चेक कर लेना रहेगा, कहीं ना कहीं आपके बजटिंग में इशू होगा, आपने पर डे बजट या फिर आपने ज्यादा ऑडियंस आपका ब्रॉड हो गया है, इसके लिए आपका कन्वर्जन रेट जो है या कन्वर्जन रेट रैंकिंग जो है कम है। सो इसके लिए वहां पे आपको इंप्रूव कर लेना है। सो फ्रेंड्स, ये था आपका रेलिवेंसी को स्कोर कैसे चेक करना है। जैसे मैंने आपको बताया है कि हम लोग डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी है और हम लोग फेसबुक एड एक्सपर्ट भी है। यहाँ पे देखिए मेरे जितने भी एड चालू है, यहाँ पे देखिए ये सब एवरेज है, एबव एवरेज है, एबव एवरेज है, यहाँ पे हार्डली कहीं पे बिलो एवरेज है। सो, मतलब अगर आप फेसबुक मार्केटिंग आप सीखना चाहते हैं तो आप RND को ही फॉलो करिए, क्योंकि यहाँ पे हम सिर्फ टेक्निकल वीडियो देते हैं। सो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूं कि यहाँ पे इस प्रैक्टिकल वीडियो पे आप समझ गए होंगे कि आपके रेलिवेंस स्कोर या फिर क्वालिटी रैंकिंग्स आपको कैसे चेक करने हैं।
फ्रेंड्स, आशा करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज इस वीडियो का आप लाइक्स, कमेंट और शेयर जरूर करना, क्योंकि वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो किसी के काम के हैं, किसी के काम के नहीं, जितने भी सोशल मीडिया मार्केटर है, डिजिटल मीडिया मार्केटर है, जो एंट्री लेवल पे है, न्यू है, उनके लिए डेफिनेटली काम के है। फ्रेंड्स, अगर आप फेसबुक मार्केटिंग सीखना चाहते हैं, सोशल मीडिया मार्केटिंग सीखना चाहते हैं, आपके लिए RND digital चैनल बेहतरीन है। फेसबुक मार्केटिंग में हमारे चैनल पे अभी करीब 50 वीडियो है हमारे प्लेलिस्ट में, वो भी कंप्लीट टेक्निकल वीडियो जो आपको पेड कोर्स में भी नहीं मिलते हैं। कंप्लीट फ्री ऑफ कॉस्ट में 50 टेक्निकल वीडियो आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। हम 100 वीडियो बनाने का टारगेट रखें इन बिटवीन 2 मंथ, मतलब आपको आगे जाके हमारे प्लेलिस्ट से ऐसे वीडियो नहीं होंगे जो फेसबुक के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं प्रोवाइड कर रहा होगा। सो फ्रेंड्स, अगर आपको social media, Facebook marketing, LinkedIn, Twitter, Pinterest, Instagram जो भी आप सीखना चाहते हैं, आपके लिए RND चैनल बेहतरीन है। इसके लिए अगर आप हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप मेरे साथ सपोर्ट चाहते हैं, आप टिप्स एंड ट्रिक्स आप सीखना चाहते हैं, कुछ प्रॉब्लम्स है उसका आप सोल्यूशन चाहते हैं, आप मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हैं और ट्विटर में फॉलो कर सकते हैं। हमारा इंस्टाग्राम और ट्विटर का जो आईडी है वो है R N D digital dot in. अगर आप मेरे व्यूअर्स हैं, मेरे सब्सक्राइबर है, अगर आप मुझे डीएम करेंगे, आपके कुछ इशू है तो मैं डेफिनेटली आपको सपोर्ट करता हूं। हमारे टीम भी आपको कनेक्ट करके सपोर्ट करते हैं। ऐसे बहुत सारे हमारे सब्सक्राइबर है, व्यूअर्स है, मैं इस वीडियो में दावे के साथ बोलता हूं, उनका अगर कुछ प्रॉब्लम्स होता है वो हमें डीएम करते हैं, हमारे टीम उनको कंटैक्ट करते हैं, उनका प्रॉब्लम सॉल्व भी करते हैं, वो भी कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट में। आप मुझे comments में पूछ सकते हैं, डेफिनेटली हम आपको हेल्प करेंगे। सो फ्रेंड्स, ऐसे ही डिजिटल मीडिया मार्केटिंग सीखते रहिए। Thank you so much, thank you for watching. लेकिन फ्रेंड्स प्लीज सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Have a good day friends.